हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो IRFC के बारे में हम बात करेंगे, इसके रिजल्ट भी आ चुके हैं और रिजल्ट के बाद अब इसके अंदर क्या किया जा सकता है तो उसी के बारे में हम बात करेंगे। अभी कई दिनों से आप देख रहे हैं कि प्राइस जो है वो एक रेंज के अंदर फंस गया है, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे कि इसके अंदर क्या हो सकता है। पिछले दिनों के अंदर अगर इसके अंदर देखें तो गजब का मोमेंटम था और ये IRFC मतलब कि ये रेलवे जो है उनको ये फाइनेंस करने का बिजनेस करती है। और सबसे उससे पहले आपको रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमेशा हम जो है ऑनेस्ट रिव्यू देने की कोशिश करते हैं, तो जिन्होंने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर देखें तो इसका मार्केट कैप अगर देखें तो 38,000 करोड़ है, पी रेशियो रीजनेबल है 6% के सॉरी 6 के आसपास का। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय और ROE अच्छा खासा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय बहुत अच्छा नहीं, 5% के आसपास, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो 15% के आसपास है। बुक वैल्यू अगर देखें तो 33 रुपये के आसपास है, बुक वैल्यू से नीचे काम कर रहा है अभी, ये जो है बात काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर देखिए इसकी फेस वैल्यू 10 रुपये है, डिविडेंड यील्ड काफ़ी अच्छी है 5% के आसपास की। तो सेविंग बैंक अकाउंट जो है उससे ज़्यादा तो है इसके अंदर डिविडेंड मिलता है। और इसका हाई लो अगर देखें तो आप खुद देख सकते हैं कि 20 रुपये के आसपास का लो और हाई अगर देखें तो 37 रुपये के आसपास का। अभी बिल्कुल प्राइस जो है बीच में अभी खड़ा है। अभी इसके दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट आए थे तो हम ईयर ऑन ईयर अगर कंपेयर करें तो रेवेन्यू के अंदर देखें तो तकरीबन तकरीबन 25% के आसपास का इजाफा। अगर इसके मुनाफा के अंदर देखें तो मुनाफा थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ा तो ज़रूर है, लेकिन इसका जो मार्जिन है वो कम हुआ है। 1600 करोड़ 1600 करोड़ रुपए के आसपास का नेट प्रॉफिट था इस साल देखें तो उसके अंदर 2-3% के आसपास का ही सिर्फ इजाफा हुआ। रेवेन्यू के अंदर अच्छा खासा इजाफा हुआ तो मार्जिन थोड़ा सा घटा है। इस साल अगर देखें तो 1633 करोड़ के आसपास का मुनाफा ये इसने पोस्ट किया है। और अगर साल दर साल इसके रिजल्ट की मैं बात करूँ तो इसके अंदर रेवेन्यू के अंदर तो अगर आप देखें तो ग्रोथ ही देखने को मिली है आपको, साल दर साल इसके अंदर ग्रोथ ही देखने को मिली है। और नेट प्रॉफिट अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर भी आप देखें तो अच्छा खासा इजाफा हुआ है। और इस साल का तो पूरा का पूरा नेट प्रॉफिट अगर देखें तो 6,500 करोड़ के आसपास का यहाँ पर आने की उम्मीद है। एक ही क्वार्टर बचा है पूरे साल के अंदर। कंपनी काफ़ी बढ़िया लग रही है। इसके अंदर देखें तो ये इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम देख लेते हैं कि प्रमोटर के पास अगर देखें तो 86% माल है। ऐसी मतलब कि ये PSU company जो होती है इसके अंदर ज़्यादातर जो है ये इसका जो वैल्यूएशन अभी जो कि 6 के PE के ऊपर अवेलेबल है, सस्ते PE के ऊपर अवेलेबल है। उछाल आप सब ने देखा होगा ज़्यादातर तभी आता है कि जब तक इसके अंदर कोई OFS नहीं आता, तब इसके अंदर जो है गजब का उछाल आ जाता है, तब तक जो है ये लो PE के ऊपर ही ट्रेड करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस FIS के पास 1% के आसपास का माल है, DIS के पास 3% और बाकी पब्लिक के पास अगर देखें तो 9% के आसपास का। अब इसके चार्ट के ऊपर हम देख लेते हैं तो चार्ट के ऊपर आप खुद देख सकते हैं कि इसके अंदर ये सबसे पहले तो डेली चार्ट है इसका। यहाँ पर देखें तो अच्छा खासा मोमेंटम था जब इसके अंदर एक तेज़ी देखने को मिली थी और जब ये 25 रुपये से सीधा सीधे 25 रुपीज़ से लेकर सीधे सीधे 37 रुपये तक चला गया था, 50% की इसके अंदर बढ़त आ गई थी, वो भी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ। और अच्छा खासा यहाँ पर एक्यूमुलेशन भी, वॉल्यूम भी अच्छा था और डिलीवरेबल बाइंग भी अच्छी थी। एक्यूमुलेशन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हो चुका है। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पर अगर देखें तो एक कंसोलिडेशन हो रहा है और कंसोलिडेशन के दौरान अभी थोड़ा सा ये शेयर जो है नीचे आया है। तो लेवल्स को आप जो है ज़रूर नोट करते जाइए, शॉर्ट टर्म के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। शॉर्ट टर्म में मुझे ऐसा लग रहा है कि सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ, फिलहाल इसका प्राइस जो है 23 रुपये मतलब कि यहाँ पर आप 30 रुपये के आसपास बोल सकते हैं इन the round figure अगर मैं बात करूँ। इसके अंदर देखें तो ये जो 200 दिनों का मूविंग एवरेज है जो कि 26.5 से 27 रुपये के आसपास है, तो यहाँ पर एक अच्छा खासा इसको सपोर्ट है, सबसे पहली बात। और मुझे जो चीज़ इसके अंदर लग रही है कि जब तक ये 21 दिनों के मूविंग एवरेज यानी कि 31 रुपये से ऊपर नहीं निकलता तब तक जो है इसके अंदर एक अच्छी खासी तेज़ी नहीं बन सकती। हालांकि आप देख सकते हैं कि कई बार इसने जो है इसको 21 दिनों के मूविंग एवरेज को पार करने की कोशिश की है, लेकिन वहाँ पर यह टिक नहीं पाया। एक दो दिन वहाँ पर 2-3 दिन काम करता है, वापस से नीचे आ जाता है। तो अगर मार्केट के अंदर स्टेबिलिटी रहती है और ये 21 दिनों के मूविंग एवरेज से ऊपर निकलता है तो ही इसके अंदर बाइंग करें इन the short term के लिए। बाकी अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये नीचे में ज़्यादा नीचे नहीं जा सकता, लेकिन ये रेंज बाउंड ही अभी ट्रेड होता रहेगा। तो कई लोग इसके अंदर बोल रहे हैं कि तुरंत से खरीद लो, बाई कर लो, लेकिन अगर आप चाहे तो लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहे तो कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया कंपनी है, मुझे ऐसा लग रहा है कि लॉन्ग टर्म के लिए तो काफ़ी अच्छा कंपनी है, लेकिन इन the short term अभी फिलहाल अगर आप कंफर्मेशन चाहते हैं तो 21 दिनों के मूविंग एवरेज को जो है पार करना इसके लिए ज़रूरी है, वो भी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ, क्योंकि यहाँ पर ये भी आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम की भी अभी कमी है। और भले ही थोड़ा सा ये ऊपर के ऊपर लेना पड़े, 1-2 रुपये ऊपर लेना पड़े, लेकिन जब इसके अंदर कंफर्मेशन आ जाता है, एक अच्छा वॉल्यूम आ जाता है, तब अगर आप बाय करते हैं तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता। मैं ट्रेडर की बात कर रहा हूँ, जो लोग इसके अंदर ऑलरेडी होल्डिंग रखते हैं तो वो उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि काफ़ी बढ़िया कंपनी है। डिविडेंड यील्ड ही सिर्फ अगर देखें तो 5% के आसपास है, और साल दो साल की अगर मैं बात करूँ तो अच्छे इसके अंदर भी रिटर्न मिल सकते हैं। और अब इसके वीकली चार्ट भी हम देख लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर एक अच्छी खासी तेज़ी बनी। और यहाँ पर जो सबसे बढ़िया, यहाँ पर इससे पहले भी मैं बात करूँ तो 21 वीक का जो मूविंग एवरेज है जो कि 28 रुपये के आसपास, 28.5 रुपये, वो भी एक अगर देखें तो अच्छा खासा इसके ऊपर जो है सपोर्ट का काम अभी कर रहा है। कल या परसों अगर देखें तो मार्केट के अंदर हो सकता है थोड़ा सा वीकनेस आए, तो अगर आप इसके अंदर देखें तो शॉर्ट टर्म मोमेंटम प्ले करना चाहे तो कर सकते हैं। सपोर्ट जो है सारे का सारे आप नोट करके रखिए। सबसे नज़दीक का सपोर्ट अगर देखें तो 28.5 रुपये के आसपास ही है, अभी इसका प्राइस जो है 30 रुपये के आसपास है। और यहाँ पर इसका मंथली चार्ट भी मैंने लगाया है। यहाँ पर देखें डेटा ज़्यादा अवेलेबल नहीं है क्योंकि आप खुद जानते हैं कि इसकी जो लिस्टिंग है काफ़ी ज़्यादा पुरानी नहीं है। और इसका जो 21 मंथ का जो मूविंग एवरेज है वो 25.5 रुपये है। तो ये सबसे बड़ा इसके जो अगर देखें तो एक सपोर्ट है, मतलब कि 25 रुपये अगर देखें तो अच्छा खासा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि यहीं से इसने देखे तो एक यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिया था। प्रीवियस ईयर के अंदर अगर आप देखें तो कई बार 25 रुपये को इस एक ये रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा था। उसके बाद देखें तो इसके अंदर एक ब्रेकआउट आया, सीधा 50% के आसपास की इसके अंदर मूवमेंट आई। तो 25 रुपये जो पहले रेजिस्टेंट था अभी अच्छा खासा सपोर्ट का काम कर सकता है, लेकिन ये लेवल जो है काफ़ी दूर है। और अगर गिरावट के अंदर बाई चांस अगर कोई ज़्यादा गिरावट आई तो 25 रुपये के करीब करीब आए तो शॉर्ट टर्म के लिए और लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर देखें तो एक आप अच्छा यहाँ पर ट्रेड बन सकता है। और ऊपर में जैसे कि ये फिर से मैंने डेली चार्ट लगाया और मैं फिर से बताता हूँ कि अगर 21 दिनों का मूविंग एवरेज को जब ये क्रॉस करे तभी इसके अंदर जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि तब इसके अंदर कोई फ्रेश तेज़ी बन सकती है। और इसका प्राइस वापस से अगर देखें तो 35 से 37 रुपये और उसके बाद देखें तो 40 रुपये तक भी ये जा सकता है इन the short term. लेकिन सबसे पहले अच्छे वॉल्यूम के साथ 21 दिनों का मूविंग एवरेज जो है उसको क्रॉस करना ज़रूरी है।
और अभी जो है ये उसके नीचे ही काम कर रहा है। और नज़दीकी सपोर्ट सब जैसे कि मैंने आपको बताया कि 28 रुपये 50 पैसे पहला सपोर्ट, उसके बाद देखें तो 27 रुपये के आसपास का जो कि इसका 200 दिनों का मूविंग एवरेज के, और तीसरा सपोर्ट देखें तो 25 रुपये है। और ऊपर के अंदर रजिस्टेंस की ये तीनों के तीनों रजिस्टेंस यहाँ पर है। और सबसे नज़दीकी रजिस्टेंस अगर देखें तो 31 रुपये है, जो कि 21 दिनों का जो है मूविंग एवरेज है। तो ये चारों के चारों अगर देखें तो रजिस्टेंट है और ये तीन जो है अच्छे खासे सपोर्ट है। तो सबको आप नोट करके रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, और आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.